आइए आपको मध्य प्रदेश के Anuppur जिले में स्थित सिद्ध Ganesh Mandir लेकर चलते हैं। यह मंदिर Anuppur जिले में स्थित ग्राम Dharharkala में स्थित है। मंदिर तक जाने का मार्ग जंगलों के बीच से होकर गुजरता है। जंगलों की प्राकृतिक छटा मन को मोह लेती है, हमारे दिलो दिमाग को तरोताज़ा कर देती है। जंगल, दोनों ओर के जंगल एक अजीब सी शरीर में सिहरन पैदा करते हैं। यह एक सिद्ध मंदिर है जो जंगलों के बीच स्थित है। यहाँ गणेश जी की मूर्ति स्वयंभू है। दूर दूर से लोग यहाँ अपनी मनोकामना लेकर पहुँचते हैं। मंदिर परिसर चारों ओर से घने घने वृक्षों से घिरा हुआ है। पास में बहते हुए झरने, जल की कलकल की ध्वनि हमारे दिलो दिमाग को ताज़ा कर देती है और हमारे यात्रा की थकान को दूर कर देती है। वृक्षों से घिरे हुए मंदिर का परिसर अत्यंत सुंदर है। यहाँ लोग अपनी मान्यताओं को पूरी करने आते हैं। कहा जाता है कि जो भी मनोकामना लेकर, जो भी इच्छा लेकर इस मंदिर में आते हैं, भगवान गणेश जी उनकी मान्यताओं को अवश्य पूरी करते हैं। यह एक शांतिप्रिय मंदिर है। Anuppur जिले में स्थित रेलवे स्टेशन है, जहां से आसानी से Dharharkala, जो कि राजेंद्र ग्राम तहसील के पास स्थित है, पहुंचा जा सकता है। बस के द्वारा या टैक्सी आदि के द्वारा भी यहाँ आसानी से पहुंचा जा सकता है। वैसे तो साल के प्रत्येक माह इस मंदिर के दर्शन हेतु आया जा सकता है, परंतु जनवरी से जून तक का माह इसकी, इस मंदिर की यात्रा के लिए उपयुक्त होता है।